Hello friends, welcome back to our channel. हम हैं the Gujju family in Canada. तो जब अब मकर संक्रांति आ ही रही है तो मैंने सोचा क्यों ना मैं रेसिपी शेयर करती हूँ आपके साथ एकदम परफेक्ट चिक्की बनाने की। को, आपको सींग और तिल की चिक्की खाने का तो बहुत मन करता होगा, पर आपके मन में बहुत सारी परेशानियाँ भी होगी कि कभी-कभी वो दांत पर चिपक जाती है या फिर क्रिस्पी नहीं बनती या फिर ज़्यादा कड़क बन जाती है। तो मैं ये सारे ही प्रश्नों का हल लेकर आई हूँ। तो लेट्स स्टार्ट मेकिंग सिंग की चिक्की।
तो सबसे पहले मूंगफली की चिक्की बनाने के लिए हम एक पैन में मूंगफली ले लेंगे। मूंगफली की चिक्की बनाने के लिए हमें मूंगफली को अच्छे से रोस्ट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ मैं लो फ्लेम पर अच्छे से मूंगफली को रोस्ट कर रही हूँ। एक चीज़ का ध्यान रहे कि आप फ्लेम हाई पर न रखें, वरना आपकी मूंगफली जल भी सकती है। तो आप हल्के धीरी आंच पर अच्छे से मूंगफली को बार-बार चलाते हुए अच्छे से भून ले, मतलब रोस्ट कर ले, जैसे मैं यहाँ पर कर रही हूँ। तो देखिए हमारी मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो गई है, उसका रंग भी बदल गया है। अगर आप मूंगफली की चिक्की अच्छी बनाना चाहते हैं तो मूंगफली के दाने अच्छे से रोस्ट कर कर ही ले, वरना आपकी मूंगफली की चिक्की अच्छी नहीं बनेगी। अब समय आ गया है कि मैं मूंगफली के छिलकों को अच्छे से निकाल दूंगी। आप ये स्टेप मूंगफली अच्छे से ठंडी हो जाने के बाद ही करें, वरना आपके हाथ भी जल सकते हैं। तो अब हम सारी मूंगफली पे से छिलके उतार लेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं प्रोसेस मूंगफली की चिक्की बनाने की। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा बर्तन ले लिया है। अगर आपके पास नॉन स्टिक का बर्तन नहीं है तो आप कोई भी सादा पतीला भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक टीस्पून जितना घी ले रही हूँ। ध्यान रहे घी ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि हमें क्रिस्पी मूंगफली की चिक्की बनानी है, उसके लिए आपको ज़्यादा घी लेने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ अब मैं पैन में गुड़ ले लूँगी। एक बात का ध्यान रहे, आप गुड़ जो ले वो सॉफ्ट होना चाहिए और कलर में लाइट होना चाहिए। अगर आप डार्क गुड़ लेंगे तो वो ज़्यादा जल जाएगा और आपकी चिक्की का टेस्ट जला हुआ आएगा। तो आप इस तरह से लाइट कलर का गुड़ लें और वो सॉफ्ट वाला ही पसंद करें।
अब हम जो स्टेप करने जा रहे हैं उसे कहते हैं पाया बनाना। तो हम यहाँ पर गुड़ को धीमी आंच पर गरम करने लगेंगे। ये जैसे कैरमलाइज की प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी वैसे वैसे गुड़ अपना टेक्सचर लेता जाएगा जिसकी हमें आवश्यकता है। यहाँ पर आप ज़रा भी फिक्र ना करें, गुड़ जब एकदम पिघल जाएगा उसके बाद वो पतीले पे ज़रा भी नहीं चिपकेगा। तो ये प्रोसेस आप मैं जैसे दिखा रही हूँ वैसे करते जाए और ये प्रोसेस भी आपको धीमी आंच पर करनी है। तो देखिए गुड़ पिघलने लगा है और अच्छी सी इसमें से खुशबू भी आने लगी है। मेरा सारा गुड़ एकदम से पिघल गया है और अच्छे से अभी वो पक रहा है। अब हमें ध्यान रखना है कि ये बिल्कुल भी ज़्यादा इसे चलाना बंद नहीं करना है, हमें कॉन्स्टेंटली इसे हिलाते रहना है। अब यहाँ मेरे गुड़ में बबल्स होने लगे हैं, मतलब गुड़ अपना टेक्सचर लेना स्टार्ट कर दिया है। अब आपके मन में सवाल होगा कि चिक्की दांत में चिपकती है, तो अगर आपका पाया ठीक से नहीं बनेगा तो आपकी चिक्की दांत में चिपकेगी। तो मैं यहाँ पर एक तरकीब बताना चाहती हूँ। ठंडे पानी में आप थोड़ा सा गुड़ डालें और आपके हाथ से उसे प्रेस करें। अगर आपका गुड़ आपको सॉफ्ट लग रहा है और ये गुड़ खाने से आपके दांत में चिपक रहा है तो आप आपके पाए को और भी ज़्यादा होने दें। अभी मेरा गुड़ बिल्कुल भी रेडी नहीं है क्योंकि ये आसानी से टूट नहीं रहा है, तो हम और गुड़ को पकाएंगे। तो यहाँ मैं धीमी आंच पर मेरे गुड़ को और थोड़ी देर पकने दे रही हूँ। जैसे आप देख सकते हैं मैं इसे हिला रही हूँ। अब गुड़ का कलर चेंज होने लगा है, इसका मतलब है कि हमारा गुड़ का पाया अब ऑलमोस्ट रेडी है। तो बस अब मैं फिर से एक बार गुड़ को पानी में डालकर चेक करूँगी कि हमारा पाया बनकर रेडी है या नहीं। तो यहाँ पर मैंने ठंडा पानी ले लिया है बॉल में, फिर से मैं थोड़ा गुड़ अंदर डालूँगी। तो जैसे आप देख सकते हैं गुड़ पानी में डालने के बाद तुरंत ही अपना टेक्सचर ले रहा है और जब मैं हाथ से इसे तोड़ रही हूँ तो वो अच्छे से टूट रहा है, कैरेमलाइज हो गया है। तो उसका मतलब है कि हमारा पाया बनकर रेडी है। तो अब हम इस टाइम पर हमारे गुड़ में हमारी मूंगफली जो है वो डाल देंगे। तो अब हम यहाँ पर चिक्की को बेलने की प्रोसेस करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बटर पेपर के ऊपर घी लगा कर ले, ले लिया है और हमारा जो पाया बनकर रेडी हो गया था उसमें मैंने मूंगफली डाल दी है और इसे अच्छे से मिला दिया है कुछ इस तरह। अभी ये जब गर्म है तभी हम लोग इसे ये बटर पेपर पर लेकर उसे बेलने की प्रोसेस स्टार्ट करेंगे।
तो यहाँ मैं मेरी चिक्की को ये बटर पेपर के ऊपर ले रही हूँ। और एक बात ध्यान रहे कि ये प्रोसेस हमें तभी करनी है जब गुड़ एकदम गर्म हो। अगर ये ठंडा हो गया तो हमारी चिक्की अच्छे से बेल नहीं सकेंगे हम और वो अपना टेक्सचर ले नहीं पाएगी। यहाँ मैंने चिक्की को और एक बटर पेपर इसके ऊपर रख के ढक लिया है और अब हम इसे बेलन की मदद से अच्छे से जैसे हम रोटी बनाते हैं वैसे ही बेलना स्टार्ट कर देंगे। एक चीज़ ध्यान रहे कि अगर आपका गुड़ ठंडा हो गया है तो ये नहीं हो पाएगा अच्छे से, तो मेक श्योर कि ये प्रोसेस आप तुरंत करें। तो इस तरह से आप अच्छे से बेल कर आपकी चिक्की को रेडी कर सकते हैं। आपको जितनी भी थिकनेस चाहिए उस थिकनेस के हिसाब से आप आपकी चिक्की को अच्छे से बेल सकते हैं। यहाँ मुझे और थोड़ी सी थीन करनी है तो मैं यहाँ पर बेल रही हूँ। तो जब आप आपकी रिक्वायर थिकनेस अचीव कर ले तब आप धीरे से ऊपर के बटर पेपर को हटा लें। तो देखिए अच्छे से हमारी चिक्की बनकर रेडी हो गई है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे।
तो चिक्की ठंडी हो उससे पहले और एक काम हम कर लेंगे। यहाँ पर मैंने बड़ी सी नाइफ़ ली है, नाइफ़ के ऊपर मैंने घी लगाया है अच्छे से और अब हम चिक्की के जैसे पीस काटना चाहते हैं वैसे पीस काट लेंगे। ये प्रोसेस आपको जब चिक्की गर्म है तभी करनी पड़ेगी, वरना अगर ये ठंडा हो गया तो आप इसके अच्छे से पीसेस नहीं काट पाएंगे। फिर आपको उसे तोड़ के जो भी पीस बने वो ही चलाना पड़ेगा। तो मेक श्योर कि जब आपकी चिक्की गर्म हो आप अच्छे से इसके क्यूब्स कर लें। तो अब हम इसे थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए ठंडा होने देंगे। अब हमारी चिक्की ठंडी हो गई है और देखिए कितने सुंदर पीस कट गए हैं। जब भी आप पीस निकालें तब ये ऐसे अगर टूटती है आपके हाथ से तो उसका मतलब है कि वो सॉफ्ट भी है और क्रंची भी है। तो बनी है ना एकदम बाजार के जैसी चिक्की। बाज़ार की चिक्की बनाना कितना आसान है। अगर आप मेरी रेसिपी से बनाते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसी बनी है। होप कि आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, दूसरों के साथ शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर मिले, तब तक आप सबको जय श्री कृष्णा।